बिनौला खल में पिछले कुछ दिनों से गिरावट बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल कपासिया में जीन वालों की भारी बिकवाली के कारण पिछले एक सप्ताह से कपास में भी करीब चार सौ रुपये प्रति क्विंटल और कपास खली में दो सौ रुपये प्रति बोरी साठ किलोग्राम की मंदी आई है। जो कपास ऊपर के भाव में साढ़े बयालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बिक चुका है, वह कपासिया आज तैंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल में बेचने वाले दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इन लेवल पर भी खरीदार बाजार से गायब है। इसका कारण ये है कि सभी जीन वालों ने कपासिया के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल सोच पर स्टॉक कर लिया था, लेकिन कपासिया खली की बिक्री पूरे साल ही महँगी होने के कारण बिक्री पचास फीसद रही, बाकी पचास फीसद पशु आहार बिका। यही कारण है कि जीन वालों के पास कपास का भारी स्टॉक बचा हुआ है। मध्य प्रदेश में भी करीब दो लाख क्विंटल पुराना कपासिया स्टॉक है और इस वर्ष कपासिया तेल में भी भारी मंदी आई है। इस साल जो कपासिया तेल ऊपर में सोलह सौ पैंतीस रुपये प्रति दस किलोग्राम बिका था, वह कपासिया तेल आज बारह सौ रुपये प्रति दस किलोग्राम का भाव है, जिस कारण से फिलहाल बाजारों में ऊपरी स्तरों पर मंदी दिखाई दे रही है। और बिनौला खल की कीमतों में भी वायदा में जोरदार गिरावट दर्ज की गई है और आज सितंबर वायदा में भाव चार फीसद से ज्यादा लुढ़क गए। दरअसल मांग में कमी और कपास की कीमतों में गिरावट के चलते बिनौला खल की कीमतें ऊपरी स्तरों पर लुढ़कती दिखाई दी और खरीदारी जो खरीदार थे इन लेवल्स पर वो भी अपनी दूरी बनाए दिखाई दिए। माना जा रहा है कि बिनौला खल में आने वाले दिनों में कीमतें बढ़ सक, कीमतों में गिरावट बढ़ सकती है और भाव नीचे में दो हज़ार तक अक्टूबर वायदा में लुढ़कता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.